हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे जो कि हम अपना ज्योग्राफी का कर रहे थे, जो कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे वायुमंडल के बारे में, ओके, यानी कि Atmosphere के बारे में। इससे पहले मैं आपको काफ़ी ज्योग्राफी के टॉपिक्स करवा चुका हूँ, जैसे कि आपका पृथ्वी की आंतरिक संरचनाएं, भूकंपीय तरंगे, latitude एंड longitude, वायु पवन दवन, जल, गर्म जल, ठंडी जल धाराएं, इनके बारे में आपको बता चुका हूँ। अगर आपने वीडियोज़ देखी होंगी तो आपने ठीक है, नहीं देखी है तो मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है और अलग से चैनल में मैंने playlist बना रखी है ज्योग्राफी की, वहां पर जाकर आप देख सकते हो, जो कि आपके हर एग्जाम में आपके ज्योग्राफी पोर्शन से जहां जहां से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो इंपॉर्टेंटली मैंने आपको अच्छे से एबोरेट करके बता रखा है। ओके, तो आपको पेपर को क्रैक करने में आपकी वो बहुत मदद करेंगे। तो आज हम बात करेंगे अपने Atmosphere यानी कि वायुमंडल के बारे में। तो इस वीडियो को आप एंड तक देखते रहेगा, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हो DK Gupta online videos for government exam. चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, Atmosphere यानी कि वायुमंडल जो है, आप सभी को पता है वायुमंडल काफ़ी चीज़ों से मिलकर बना है, जैसे कि गैस, डर्ट या वाटर वेपर, यानी कि जिसे आप भाप कहते हो, इन प्रकार के। तो इन सभी के मिलने पर क्या बनता है, आपका Atmosphere बनता है। तो Atmosphere जो होता है आपका, यानी कि वायुमंडल होता है, इसमें आपकी अनेक प्रकार की गैसें पाई जाती हैं। जो मुख्य प्रकार की गैसें हैं वो कौन सी है आपकी, नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, आर्गन है और आपके बाद में ओजोन लेयर है। ओके, इससे अनेक प्रकार की और गैसें भी हैं, लेकिन वो बिल्कुल जीरो पॉइंट पॉइंट करके आपकी वैल्यूज़ में है। लेकिन मेन जो प्रोबेबली गैस पूछी जाती है वो आपकी यही है, जो कि नाइट्रोजन आपकी 78% है आपकी, पॉइंट मैं आपको अप्रॉक्सीमेटली बता रहा हूँ, नहीं तो 78.08% होती है। ऑक्सीजन आपकी 20.9% है, कार्बन डाइऑक्साइड आपकी 0.03% है। उसके बाद आपका ऑर्गन है जो आपका 0.93 परसेंट परसेंट है, और उसके बाद में आपकी ओजोन है जो कि 0.00006% होती है। ओके, तो ये सारी जो गैसेज हैं वो आपके Atmosphere में पाई जाती हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि वायुमंडल यानी कि जो आपका वायुमंडल के जो आपकी परतें होती हैं वो कितनी परतों में बांटी गई है, तो पांच परतों में बांटी गई है। कौन कौन से? क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल और आयन मंडल और बाह्य मंडल। तो ये पांच प्रकार के मंडलों में बांटी जाती है, जो कि आपका वायुमंडल का जो फैला हुआ है वो कितने किलोमीटर तक फैला गया है, तो दस हजार किलोमीटर तक फैला गया है। ओके, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इन क्वेश्चनों को ध्यान रखिएगा। और इसी के साथ साथ में जो वायुमंडल की ऊपरी परतें का जो अध्ययन करते हैं उनको क्या कहा जाता है, तो एरोलॉजी कहा जाता है। और जो निचली परतों का अध्ययन करते हैं उनको क्या कहा जाता है, तो मेस्ट्रोलॉजी कहते हैं उनको। ओके, तो ये थी आपकी कुछ बेसिक्स जानकारी जो कि आपके वायुमंडल में कौन-कौन सी गैसें होती हैं, कितनी परतें होती हैं और कितने भाग में विभाजित कर रखी है। चलिए अब ये जो मैंने आपको पांच परतें बताई थी इनके बारे में विस्तारित से बात करते हैं, और वो भी किसकी मदद से, ग्राफ की मदद से, जो कि आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। चलिए देखते हैं उनको। तो जैसे कि आप देख रहे हो नीचे जो है आपका एक अर्थ के फिगर के रूप में मैंने आपको बना रखा है, और अर्थ के ऊपर जो आपकी पांच मंडलें होती हैं, यानी कि जो आपकी पृथ्वी से आपके बाहर पांच भागों में डिस्ट्रीब्यूट कर रखा होता है। तो जो पहला भाग होता है आपका अर्थ के सरफेस से 18 किलोमीटर के बीच में, उसको क्या कहा जाता है, क्षोभ मंडल कहा जाता है, यानी कि स्ट्रेटोस्फीयर भी कहा जाता है। ओके, तो जीरो से लेकर 18 किलोमीटर का जो होता है आपका एरिया, वो आपका क्षोभ मंडल का होता है, जिसको एक और नाम से जाना जाता है जो कि है आपका संवहन मंडल। अगर आपसे पूछा जाए कि संवहन मंडल किसको कहा जाता है, तो आपके क्षोभ मंडल को ही कहा जाता है, जो कि जीरो से लेकर 18 किलोमीटर के बीच का जो होता है लेवल, वो आपका क्षोभ मंडल कहलाता है। तो इस मंडल की आपकी क्या है आपकी विशेषताएं, तो ध्यान रखिएगा आपकी जितनी भी वायुमंडल घटनाएं होती हैं, यानी कि आपकी जो प्राकृतिक घटनाएं होती हैं, वो सारी की सारी इसी वायुमंडल में होती है। जैसे कि आपकी बादलों का गरजना, बादलों का बरसना, ये सारी की सारी घटनाएं जो होती है, बिजली चमकना, वो आपके सारी के सारी इसी के अंदर होती है, जो कि जीरो से 18 किलोमीटर के अंदर अंदर एरिया में होता है। ओके, और अगर आपसे पूछा जाए कि आपकी जो प्राकृतिक घटना यानी कि जो प्राकृतिक गैसें होती हैं वो आपकी किस में पाई जाती हैं, तो ध्यान रखिएगा जितनी भी आपकी गैसेज होती हैं वो 70 टू 80% जो गैस होती है वो आपके क्षोभ मंडल में ही पाई जाती हैं। ओके, और जो ये 18 किलोमीटर का जो आपका एरिया है, यहाँ पर ध्यान रखिएगा जो आप हर 165 मीटर की ऊंचाई पे जाओगे तो हर 165 मीटर की ऊंचाई पे जाने पर आपका जो टेम्परेचर में फर्क आएगा वो आपका एक डिग्री का आ जाएगा, जिसे आप यानी कि एक नॉर्मल लेवल में नापो तो एक किलोमीटर पर जाने पर आपका साढ़े छः किलो साढ़े छः डिग्री का आपका तापमान का वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है। तो ध्यान रखिएगा एक सौ पैंसठ मीटर पर जाने पर एक डिग्री तापमान कम हो जाएगा और एक किलोमीटर जाने पर आपका साढ़े छः डिग्री का फर्क आ जाएगा, टेम्परेचर में वो कम हो जाएगा। ओके, तो ध्यान रखिएगा जो आपकी सारी जो आपकी प्राकृतिक घटनाएं होती हैं वो इसी मंडल में होती हैं, और आपकी जो प्रकार की प्राकृतिक जो गैसें होती हैं वो 70 टू 80 परसेंट इसी मंडल में पाई जाती हैं। ओके, अब बात करते हैं दूसरे की, जो कि आपका क्या होता है, सप्ताप मंडल, जो कि आपका 50 किलोमीटर का जो आपका एरिया होता है, यानी कि 18 किलोमीटर तक हमने पढ़ लिया था, उसके बाद जो 50 किलोमीटर तक का जो लेयर होती है उसको क्या कहा जाता है, सप्ताप मंडल कहा जाता है, जिसे इंग्लिश में आपका स्ट्रेटोस्फीयर कहा जाता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा जितनी भी आपकी प्राकृतिक जो घटनाएं होती थी क्षोभ मंडल में, उसका बिल्कुल विपरीत है यहाँ पर सप्ताप मंडल में। यहाँ पर किसी भी प्रकार की मौसमी घटनाएं, प्राकृतिक घटनाएं नहीं होती हैं। ये जो सप्ताप मंडल होता है ये बिल्कुल शांत होता है। तो शांत होने की वजह से जितने भी आपके जो प्लेन्स वगैरह होते हैं, एरोप्लेन्स जो होते हैं, वो इसी मंडल में उड़ते हैं। तो जो नीचे की लेयर आपकी 10 किलोमीटर की जो लेयर होती है, यानी कि 18 के बाद जो खत्म होने की जो 10 किलोमीटर की जो लेयर होती है, उसी लेयर में आपके जितने भी एरोप्लेन्स वगैरह होते हैं वो सारे के सारे इसी में उड़ते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो आपका तापमान होता है वो बिल्कुल समान रहता है और यहाँ पर किसी भी प्रकार की मौसमी घटनाएं नहीं होती, जैसे कि बिजली का चमकना, तूफान आना या बारिश आना, किसी भी प्रकार का मौसमी घटनाएं ना होने के कारण यहाँ पर जो आपके प्लेन वगैरह होते हैं सारे उड़ते हैं। ओके, जो नीचे के 10 किलोमीटर की बात करें तो। और ऊपर के जो इसके 10 किलोमीटर, यानी कि जो आपका ऊपर लास्ट वाला 42 जो आपका 50 बचता है, वो ऊपर का जो 10 किलोमीटर होता है उसी को हम क्या कहते हैं, ओजोन लेयर, यानी कि ओजोन मंडल भी उसी को ही कहते हैं। तो ये ओजोन मंडल क्या है, तो ध्यान रखिएगा जो आपकी सूरज होता है वो सूरज जो किरणें आपकी निकालता है वो काफ़ी आपकी जो उसकी किरणें होती हैं वो काफ़ी ऐसी होती है जो रेडियो एक्टिव तरंगे भी उसके साथ साथ में निकलती हैं किरणों के साथ में। तो कई ऐसी जो किरणें होती हैं जो हमारे शरीर के लिए पृथ्वी पर अगर आ जाए तो इंसानों के लिए काफ़ी खतरनाक होती है। तो जो ओजोन लेयर होती है, जैसे कि सूरज से आपकी जो पराबैंगनी किरणें होती हैं, जैसे वो देख रहे हो आप निकलती हुई, वो पराबैंगनी किरणें जो होती हैं वो आपकी ओजोन लेयर पर आकर वहाँ से टकराकर वापस चली जाती है। ओजोन लेयर उसको पृथ्वी तक पहुँचने नहीं देता है। ओके, अगर आपने अभी एक क्वेश्चन देखा होगा कि ओजोन लेयर में एक छोटा सा छिद्र पाया गया था, तो वो कहाँ पाया गया था और किस कारण पाया गया था, तो ध्यान रखिएगा ओजोन लेयर में जो छिद्र पाया गया था वो अंटार्कटिक में पाया गया था। ओके, और उसका जो छेद होने का, यानी कि जो ओजोन लेयर में जो छिद्र हो गया था वो किसके कारण हो गया था, तो ध्यान रखिएगा वो मेन जो आपका इंपॉर्टेंट तीन गैसों के कारण होता है। कौन कौन से गैसों के कारण? पहला होता है आपका क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जो कि आपका किससे निकलता है, एसी और जो आपके फ्रिज इस्तेमाल करते हो उससे निकलता है। दूसरा मीथेन से, यानी कि जब आप धान की जो फसल होती है उसको जलाते हो उससे निकलता है। और तीसरा आपका कार्बन डाइऑक्साइड से, जो कि आप व्हीकल इस्तेमाल करते हो, मोटरसाइकिल, कार वगैरह, उसके जो धुएं से निकलता है कार्बन डाइऑक्साइड, उससे। तो ये तीन जो मेन प्रोबेबली गैसें होती हैं वो ओजोन लेयर को क्या करती है, नुकसान पहुंचाती हैं। तो ध्यान रखिएगा इससे जो होता है ओजोन लेयर में छेद हो गया था, जिसके कारण जो पराबैंगनी किरणें थी वो पृथ्वी पर आने लग गई थी, जो हमारी रक्षा करता है पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी पर आने से। तो ध्यान रखिएगा ये जो तीनों गैसेज हैं वो आपके ओजोन लेयर को यानी कि ओजोन मंडल को नुकसान पहुंचाता है। ओके, चलिए अब तीसरे बात करते हैं हम। तीसरी जो मंडल होता है वो आपका 80 किलोमीटर तक होता है, जिसको किस नाम से जाना जाता है, मध्य मंडल, या इंग्लिश में इसको मेसोस्फीयर भी कहते हैं। ओके, अब बात कर लेते हैं इसकी विशेषताएं क्या हैं। तो ध्यान रखिएगा, आपको भी पता है अंतरिक्ष में काफी उल्कापिंड इधर से उधर जाते रहते हैं, तो जो उल्कापिंड अगर वो धरती पर आकर गिर जाएं तो धरती को काफी नुकसान पहुंच जाएगा। ओके, तो जो उल्कापिंड होते हैं वो जैसी मध्यमंडल के अंदर एंट्री करते हैं वैसे उनमें क्या लग जाता है, आग लग जाती है और वहीं पर ही वो नष्ट हो जाते हैं और वो पृथ्वी तक पहुंच ही नहीं पाते हैं, जिससे पृथ्वी क्या रहती है, सुरक्षित रहती है। तो मध्यमंडल के अंदर जो भी आपके उल्कापिंड आते हैं यानी कि शूटिंग स्टार्स जो आते हैं उनमें आग लग जाती है और वहीं पर ही वो नष्ट हो जाते हैं, जिसके अब क्या होता है, पृथ्वी को नुकसान पहुंचने से वो बचा लेता है। ओके, चलिए अब बात करते हैं चौथे वाले की। तो चौथा वाला जो एरिया होता है वो आपका 80 किलोमीटर से लेकर 600 किलोमीटर के बीच में जो आपका एरिया होता है, जो आपका मंडल होता है, उसको क्या कहा जाता है, आयन मंडल कहा जाता है, जिसको इंग्लिश में आपका आयनोस्फीयर भी कहते हैं। ओके, तो इस मंडल की क्या विशेषताएं, तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर जितने भी आपके रेडियो एक्टिव मटेरियल्स होते हैं, जितने भी आपके सैटेलाइट्स होते हैं, वो सारे के सारे यहीं पर ही पाए जाते हैं, जो कि आपकी अंतरिक्ष से भेजी गई जो आपकी रेडियोज होती हैं, तरंगे जो होती हैं, वो यहीं से ही लौटकर वापस आ जाती हैं। तो ध्यान रखिएगा, अगर आपसे पूछा जाए जो सैटेलाइट्स होती हैं वो आपके कौन से मंडल में पाई जाती हैं, तो वो आपके आयन मंडल में पाई जाती हैं। ओके, जिसका एरिया 80 से लेकर 600 किलोमीटर के बीच में होता है। और आखिरी आपका जो कि आपका 600 के बाद बचा वो उसको कहा जाता है बाह्य मंडल, जिसको इंग्लिश में आपको एक्सोस्फीयर भी कहते हो। ओके, और यहाँ पर इसकी खासियत क्या है, तो ध्यान रखिएगा जो गैसेज होती हैं यहाँ पर आपकी बहुत दूर दूर होती है, तो यहाँ पर से आपके इतने क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते। अधिकतर अगर आपसे पूछा जाए कि वह कौन सा एरिया जहाँ पर गैसेज जो होती हैं वो दूर दूर होती हैं, तो वो आपका एक्सोस्फीयर यानी कि बाह्य मंडल में पाया जाता है, जिसकी वजह से आपको कोई भी फील नहीं होता है। ओके, तो ये पांच प्रकार के इंपॉर्टेंट आपकी परतें थी जहां से आपके क्वेश्चन पूछे जा सकते थे, जो कि इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मैंने आपको सारी चीजें बताई गई हैं कि कौन से आपके मंडल में किस प्रकार की विशेषताएं होती है। ओके, तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो नीचे जाके वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। अगर आपके मन में वीडियो के रिलेटेड कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो, तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपका रिप्लाई जरूर करूंगा। अगर आपने इस चैनल को अब तक Subscribe नहीं करा है तो जल्दी से Subscribe कर लीजिए और उसके साथ में जो बेल आइकन होगा उसको भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।